हाई दिस इस मनीशा सिंग स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल पर फ्रेंट्स आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और एक्जाम की प्रिप्रेशन बहुत अच्छे से चल रहे होगे तो हाजीर हूँ आप सभी के बीच एक और खुस खबरी लेके जो कि डायरेक निकल क्या रही है आरार बी की तरफ से टेक्नीशियन की रिक्रूट्मेंट 2024 की रिगार्डिंग जी हाँ फ्रेंड्स जैसा आप जानते होंगे कि अभी ALP की वेकेंसी आय थी 566 पोस्ट के लिए तो उसके नोटीस के साथ ही एक सौट नोटीस जारी किया गया है जिसमें ये बताया गया है कि बहुत जल टेक्नीशियन की जो पोस्ट है उसके लिए बंपर नंबर की सीट के उपर रिक्रूट्मेंट आउट होने वाली है तो अगर आप भी इस पोस्ट का इंतजार कर रहे थे काफी समय से तो बहुत अच्छी अपर्चुनीटी रहेगी आपके लिए औल इंडिया की वेकेंसी है ग्रूप सी की पोस्ट रहेगी मेल फिमेल दोनों ही कैंडिडेट सप्लाई करेंगे तो अगर आप इंट्रेस्टेड हो इसके बारे में जानना चाहते हो तो वीडियो को लास्ट तक जरूर वाच करना क्योंकि इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इसके सेलेक्शन प्रोसेस के उपर इलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इग्जाम की पाटर्ण क्या होगी तो मैं complete detail में आपको ये बताने वाली हो तो चलिए अब जादा time waste नहीं करते हैं फटा फट से वीडियो को start कर लेते हैं Like I told you कि RRB में technician की new recruitment आने वाली है RRB के थुरू ये vacancy conduct कराये जाएगा railway recruitment board के थुरू टोटल post की बात करें तो आपका post 10,000 plus seats के लिए होगा अब आप सोचेंगे कि ALP के लिए 596 वे vacancy आई थी उसमें कुछ increment नहीं हुआ ऐसा कुछ नहीं है इसके आपको officially बता दिया गया है कि आएगा total post और अच्छा खासा bumper number पर आएगा और apply की date की बात करें तो firm आपका EC मंत यानी की February 2024 से start हो जाएगा और जब आप apply करोगे तो firm का fee क्या लगेगा चलिए मैं बता देती हूँ जेनरल OBC EWS से लिया जाएगा 500 रुपीज वही पर अगर ACST physically handicapped person या female candidate है उनसे 250 रुपीज लिया जाएगा और हाँ friends यह जो आपका fee होता है वो refundable होता है जैसा यहाँ पर देख सकते हो जेनरल OBC EWS से जो 500 रुपीज लिया जाएगा उसमें से आपको 400 रुपीज आफटर exam वापस कर दिया जाएगा ऐसा नहीं कि आप exam में नहीं बैठोगे और आपका पैसा आजाएगा आप exam में अगर बैठोगे पास हुए फेल हुए doesn't matter 400 रुपी आपका वापस आजाएगा ACST physically handicapped और female का जो 200 है यह totally आपका refund हो जाएगा 200 का 200 after exam आपके account में वापस आजाएगे चलिए देख लेते हैं कि age की क्या limit रहेगी पहले जान लेते हैं किस date से calculate होगा so your age will be calculated age on 1st July 2024 मतलब 1 July 2024 के अनुसार minimum 18 वर्स और maximum 30 वर्स आपका age रहेगा relaxation भी मिलता है OBC के candidates को 3 साल का और ACST को मिलता है 5 साल का relaxation अब जो most important topic है qualification की क्योंकि इस बार इसमें कुछ changes किये गए है तो आप तीन तरह से qualification अगर आपके पास है इन तीनों में से कोई एक तो आप eligible रहोगे चलिए देख लेते हैं पहला तो यह आपका है कि जो 10th pass out candidate है साथ ही साथ ITI कर रखा है वो सब eligible होगे सेकेंड अगर आपने 12th class में math और physics ले रखा है तो भी आप eligible रहोगे थार्ड है क्या कि डिपलोमा अगर आपने कर रखा है तीन साल का तो भी आप eligible रहोगे तो इन points को अच्छे से देख लेना है कि आपके पास क्या qualification है उसके बाद ही form के लिए process करना होगा चलिए अब देखते हैं किन-किन stage से गुजरने के बाद आपका selection होगा फ्रेंचे और selection is dependable on major 3 stages पहले stage पर CBT 1 मतलब computer based test 1 मतलब आपका computer आधारित परिक्षा 2 होगा 1 & 2 ये दोनों जब qualify कर लेंगे तब आपका DV यानी document verification फिर medical होगा आपको आपकी joining later उसके बाद provide कर दी जाएगे तो चलिए हम लोग देख लेजें कि exam जो होगा उसका क्या pattern है CBT 1 & 2 दोनों ही के लिए पहले हम लोग देखेंगे CBT 1 का friends पहले आप समझ गए हो कि online ही exam होता है paper 1 में आपका 75 questions रहेगा 75 marks के लिए per question 1 mark मिलेंगे time 1 आप और मतलब एक घंटे का समय दिया जाएगा यहाँ पर negative marking है 1 by 3 का और subject wise बात करी जाए तो maths के 20 questions 20 marks के लिए reasoning के 25 questions 25 marks के लिए third जो है general science उससे 20 questions 20 marks के लिए और general awareness और current affairs को combine करके 10 questions 10 number के लिए यह overall exam pattern है I hope आपको clear हो गया होगा इसको जब आप qualify करते हो इसमें जब pass हो जाते हो यह qualified nature का होता है उसके बाद ही आप CBT2 का paper दे पाऊगे तो CBT2 होता है न उसमें part A and part B दो part मिला के 2 घंटे 30 मिनट का paper होता है चलिए दोनों part को अच्छे से समझ लेते हैं part A में होगा friends आपका 100 questions 100 marks के लिए swap press में 100 number के लिए मतलब हर question के लिए एक number दिया जाएगा time will be 90 मिनट मतलब देर घंटे का part A होगा negative marking 1 by 3 करेगा subject wise बात करूँ तो math से होंगे 25 question reasoning से 25 question basic science and engineering से 25 question क्योंकि technician की post के लिए हो तो यहाँ पर science और engineering एक दाम compulsory रहेगा फोर्थ है general awareness and current affairs दोनों को combine करके 25 question 25 marks के लिए और जो यह होगा उसके बाद क्या होगा आपका एक घंटे का part B होगा जिसमें आपका 75 questions रहेगा relevant trade से जिस भी trade से आपने ITI किया है या फिर डिपलोमा कर रखा है उससे related question पूछे जाएंगे आपर और इसमें कोई negative marking नहीं होगा एक घंटे का paper होगा फिर जाब इसको आप qualify करोगे तब आपको आपकी joining letter दे दी जाएगी और रही बात की exam कहां पर होगा exam center कहां रहेगा तो आप form apply करोगे उस टेम आपको center चूज करना होगा ज्यादा दूर में जिस region के लिए आप apply करोगे उस region में आपका center देगा और nearby city ही रहेगा और job location की बातरी तो all over India के लिए आपकी रहेगी और उसमें भी आप जिस region का आप select करोगे आपको पोस्टिंग होगा जब पोस्टिंग होगी तो salary क्या मिलेगी मैं आपको बता देती हूं देखिए फ्रेंस स्टार्टिंग की salary आपकी 19,900 मतलब 20,000 से सुरुवात होती है after perks allowances हर साल इंक्रिमेंट होगी salary में उसके बाद आपको 35,400 रुप्या पर महीने का salary हो जाएगा तो opportunity अच्छी खासी है और आप देख सकते हो स्क्रीन पर उसका जो short notice है उसमें बताया गया कि बहुत जल्द वेकेंसी आउट होने वाली है तो मान के ये चली कि 20 फरवरी तक form online होना है स्टार्ट हो जाएगा और सारा process जल्दी जल्दी में किया जाएगा और रेन्वे की तरफ से ये भी पुष्टी की गए कि हर वर्ड सब आपका जो वेकेंसी है निकाला जाएगा ALP का next year same time पर फिर से आने वाला है तो जल्दी जल्दी से तैयारी की speed को आप बूस्ट कर दीजे ताकि ये सब opportunity आप से miss न हो जाएगा एक सीट अपना आचीव कर पाई इसी साल वेकेंसी और भी बहुत सारी आने वाली है और अगर इस short notice को आप डाउलोड करके देखना चा अगर ये वीडियो आपको समझ में आया हो तो अच्छी बात है कहीं पर कोई doubt है confusion है तो comment करके आप clear कर सकते हो वीडियो अच्छी लगी हो तो like जरूर करना friends के साथ share करते रहना और मेरे चनल को subscribe करके जाना तो मिलोगी आपसे फिर से किसी government job की update के साथ तिल देन stay tuned